अभी आपको यही समीकरण दे के पूछा गया होगा कि क्या यह समीकरण द्विघात समीकरण है। चलिए आइए पता करते हैं। पहला सवाल जो हमारे दिमाग में आता है वह यह है कि क्या यह समीकरण ज़ीरो के बराबर है। इसको तो देखकर लग रहा है कि ये ज़ीरो के बराबर नहीं है, है ना? पर क्या हम इस समीकरण को ज़ीरो के बराबर कर सकते हैं? चलिए एक बार कोशिश करके देखते हैं। हम इस समीकरण को दोनों तरफ से इसमें से पाँच घटा के देखते हैं, फिर देखते हैं कि क्या उत्तर आता है। अरे, ये तो ज़ीरो के बराबर हो गया। तो इससे क्या साबित होता है कि हमारा दिया गया समीकरण ज़ीरो के बराबर है। चलिए आइए दूसरे और तीसरे सवाल को देखते हैं। दूसरा सवाल है हमारा कि क्या ये समीकरण में सिर्फ एक ही चर है? तो देख के हमें तो साफ पता चल रहा है कि ये एक ही चर है इसमें, जो कि है x। तो इसका उत्तर हमारा क्या होगा? हाँ। चलिए तीसरा सवाल हमारा क्या है देखते हैं कि क्या समीकरण की कोटि दो है? तो इधर भी हमें देख के पता चल रहा है कि समीकरण की कोटि दो है, तो इसका भी उत्तर क्या हुआ? हाँ। इन तीनों का उत्तर हाँ आने पर हमें क्या साबित होता है कि दिया गया समीकरण एक द्विघात समीकरण है।